यादेवी सर्व भूते आप सभी का बहुत स्वागत है गृन टीवी की नवरात्र विशेश में जिसमें आज हम बात करेंगे मा के आठमे सुरूप महागोरी के बारे में मा की महिमा तो बताएंगे ही साथ ही ये भी बताएंगे कि आठमे दिन क्यों किया जाता है कन्याओ का पूजन और ये तमाम बातें बताने के लिए एक बार फिर हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद है पंडित अमित पांडे जी जो की जोतिशी है पंडे जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है इस स्टूडियो में जी धन्यवाद आपका जी तो चलिए कारेक्रम के शुरूआत करते हैं और जानते हैं मा के आठवे स्वरूप मा महागौरी की महिमा और सबसे पहला सवाल यही कि मा के इस स्वरूप का राम महागौरी क्यों पड़ा पंडीजी पहला सवाल मेरा रोजाने की तरह फिर यही है कि इस स्वरूप को महागौरी के स्वरूप को महागौरी कियूं कहा जाता है देखिए माता महागवरी का यह स्वरूप नौरात्र के आठमे दिन के रूप में पूजित होता है महागवरी का यह जो स्वरूप बना इसके पीछे कथा है बता दूँ आपको कि जब माता ने संभु को पती के रूप में प्राप्त करने के लिए तब किया तो उनका सरीर बहुत कृष्ण हो गया बड़ा काला हो गया तब भगवान शिव ने गंगा जल से उनको स्नान कराया जिसके कान से पूरा काला रंग उतर गया और सरीर विलकुल गवर्ण का हो गया गवर्ण होने के कान माता गवरी कहलाई और जिसे आगे चलके महागवरी के हुआरूप में देवताओं ने उनकी पूझा कि यह ईशरूप माका देखने में पूरी तरह कैसा है देखिए माता के सुरूप के विशे में हमारा सास्त्र कहता है स्वेते बिसे समारूधा स्वेतां बर धरा सोचे महागवरी सुभंद जय ए और महादेवा प्रमोधता, मा दुरगाजी की आठवी शक्ती है मातामा महागवडी, इनका वन पूर्णतः गवर है, गवरे रंकी है मा, इस गवर्णता की उपमा, इस गवर्ण की उपमा संक से, चंद्रमा से, और कुंद के फूल से की गई है, इनकी आयू मातर आठवरस मानी अश्ट वर्षा भवेद गवरी गवरी की जो पूजा होती आठ वर्ष के कन्या के रूप में होती इनके समस्त वस्त एवं आभूशन के जितने भी चीजे इन्होंने धान कर रखी हैं सभी स्वेत रंगी हैं इनकी चार भुजाएं हैं इनका वाहन ब्रिशबर्थात बैल है इनके उपर दाहिने हाथ में अभाय मुद्रा और नीचे वाले दाहिने हाथ में त्रिशूल है। उपर वाले बाय हाथ में डमरू और नीचे के बाय हाथ में वर मुद्रा है। इनकी मुद्रा अत्यंत सांत है, मतलब सांत सात्विक प्रकृति की ये माता महागवरी देवी है इनकी पूजा करने से सांति की प्राप्ति होती है, अभाई की प्राप्ति होती है सब प्रकार की मनोकामनाओं को पुर्ण करने वाली देवी माता महागवरी है माता के स्वरूप का पूजन उसी तरीके से होता है जैसे बाकी के साथ स्वरूपों की पूजा आपने बताई या कुछ खास कुछ अलग विधी से होती है हमा की पूजा देखिए माता की भी पूजा महागवरी की पूजा उसी प्रकार से होती है जैसे दुरगा के अन्य सात सुरूपों की पहले मैं कह चुका होती है उसी तरह से होती है माता पारवती के रूप में इन्होंने भगवान स्युकोपती के रूप में प्राप्त करने के लिए बड़ी कठोर तपस्या की थी तो जो देवी की कथा होती है जिस हेतु से देवी का जन्म होता है वही हेतु अपने भक्तों को देवी भी देने में सामर साली होती है इसलिए जिन कन्याओं का विवाह नहीं हो रहा है वो कन्याओं विशेश रूप से माता गवरी का पूजन करके अपने मन पसंद का वर प्राप्त कर सकती है जिस तरह से माता सीता ने दिवाह के पुर्व जब सिव धनुस यग्य हो रहा था उसके पुर्व वो माता महागवरी की ही पूजा करने गई थी और माता महागवरी की आसिरवास से ही जानकी माता को प्रभु स्री राम पती के रूप में प्राप्त हुए थी इसलिए माता महागवरी की जो विशेश पूजा की जाती है वो जिन कर्ण्याओं का विवाह नहीं हुआ है वो कर्ण्यादी करती है तो निश्यत रूप से उनके मनपसंद का जीवन साथी प्राप्त होता है और चुकि माता ने एक प्रतिग्या की थी कि ब्रेहम वरदम नान्यम देव महेश्वरात या नारत पंजरत की बात है कि उन्होंने तपस्या की थी इस प्रतिग्या के साथ कि मुझे पती मिलेत कौन संभुआ था श्रीव के रूप में को स्वामी तुलसिदाज जी अपने दिव्वेक्रंथ रामचरित मानाज में भी माता गवरी के प्रतिग्या के बारे में कहते है जनम कोटी लगी रगर हमारी अब बरहुं संभुनत रहुं कुवारी की मतलब मैं कठोर तपस्या करूंगी लेकिन सीव को ही प्राप्त करूं कि तब के कान ही माता का रंग काला हुआ और इनकी तपस्या से जब भगवान भोले ना सम्भु परसन हुए उनको आसिरवात दिया इन्हें अपनी भार्या के रूप में स्विकार किया उसके पस्चात गंगा जी से इनको स्नान करा इनको रगर रगर के बिलकुल सक्ष किया उसके बाद इनका रंग बिलकुल बिद्दुत के समान चमकने लगा अत्यंत कांतिमान हो गया गौर वन रहो उठा तब इस इनका नाम माता महागौरी पढ़ गया अब आपने दूसरा प्रसन किया था पूजा की विधी वो तो मैंने बता दिया सामाने पूजा करे और कन्य रात्री के बेलामिन की पूजा ना करें प्राताकाल या सायंकाल दो ही बेलामिन की पूजा करने चाहें एक बाद दूसरी बात आप जो भी आप पास उपलब्द सामगरी है वो तो आप चाहाईए लेकिन आप सवंदर्य प्रशाधन की सामगरी सुहाग की सामगरी माता महा पुजा को अवस्य चरहाएं क्योंकि माता की पूजा युगल रूप से की जाते युगल अरथा जोड़े से की जाती है भगवान श्यूद, महादेव, मातां महागौरी पार्वती इसलिए जब भी आप इनकी गवरी की पूझा करें तो सुहाग की सामगरी शंदरी की सामगरी आप कुछ भी चाहिए एक जो है आप बिंदी ही चढ़ाएं लेकिन जरूर चढ़ाएं तब ही माता महागोरी की पूझा संपूर्ण मानी जाती है यह आप ध्यान रखें निषित करम में रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए ब्रेक के बाद बताएंगे आपको कि मा महा गौरी की पूजा से किस विशेश फल की प्राप्ती होती है साथ ही आपको बताएंगे कि क्यों की जाती है अस्टमी के दिन कन्याओं की पूजा कन्या पूजन का क्या महत्व है बताएंगे सारी बाते हैं लेकिन फिलहाल एक छोटा सब्रेक ब्रेक की बाद एक बार फिर स्वागत है आपका नवरात्र विशेश में जिसमें आज हम बात करें मा के आठमे सरूप मा महा गौरी के बारे में मा की पूजा विधी क्या होनी चाहिए किस प्रकार उनकी पूजा आपको करनी चाहिए मा का सरूप देखने में कैसा है तमाम बातें पंडे जी न आपको बताएं लेकिन मा की पूजा करने से आपको किस फल की प्राप्ति होती है चलिए ये भी जान लेते हैं पंडी जी दुर्गास्टमी की पूजा विशेश मानी जाती है। इस पूजन को करने से किस फल की प्राप्ति भक्तों को होती है। जो माता महागौरी की पूजा अराधना करता है। ऐसा व्यक्ति सभी प्रकार से पवित्र और अक्षय पुड़े का अधिकारी हो जाता है। इसलिए महागौरी का आप ध्यान करें, इसमन करें, पूजन करें, अराधना करें। इस तमाम चीजें आपके लिए सर्व प्रिया कल्यार कारी होंगी और इन ही चीजों से आपका कल्यार हो सकता है। हाँ, एक चीज सदयव ध्यार रखने योगे हुए है कि इनकी क्रिपा से अलवकिक सिध्यों की प्राप्ती भी हो जाती है। इसलिए आपको यदि कोई विशेज क्रिपा कटाक समाता महागौरी के मिले, उसको अनभो करना चाहिए न कि उसका अंकार करना चाहिए। मन को अनन्य भाव से एक निष्ट हो करके सदयव इनके पादार विंदों में अपना ध्यान लगाना चाहिए। ये भक्तों के कष्ट को अवश्च दूर करती हैं। इनकी उपासना से आर्थ जनों को असंभवक पार भी संभव हो जाते हैं। अता इनके चर्णों की सन पाने के लिए हमें सर्व विधी प्रयत्न करना चाहिए। पुराणों में भी इनकी महिमा का प्रचूर आख्यान किया गया है। ये मनुस्य की वृत्तियों को सत्क को प्रेरित करके असत का विनास करती हैं। मतलब स महागवरी की पूजा अश्टमी के दिन आप अवस्य करें इनकी क्रिपा के पात्र बने और अपने जीवन को सफल मनाएं। अभी ब्रेक पर जाने से पहले आपने बताया था कि जब माहागवरी की पूजा करें तो उनको पूजा समगरी में जो अर्पन करें उसमें कोई न मैं आ रहे ही अर्चने खत्म हो जाएं इस तरीके को कुछ होता है देखिए स्विता जी कई बार हमारे पास ऐसी कुण्डिया भी आती है इसी कन्याओं की कि जिनके विवा में काफी बिलंब होता जाता है चब्वी सताइस अठाइस तीस तीस वर की लड़कियां हो जाती है लिंक उनके योग्य वर उने नहीं मिलता है तो मैं ऐसे में सभी कन्याओं को एक उपाय जरूर मताता हूं आप मंगल वार के दिन माता मंगला गवरी के दर्शन को जाएं मंगला गवरी को सुहाथ कि सामगरी जलाएं लाल रंग के फूर चलाएं दीपक जलाएं मिश्ठान आधी का भोग लगाएं यह उपाय में जरूर बताता हूं समस्त करन्याओं को जिनकी कुलने में विवाः प्रदिबंदग योग होता है खास करके मंगल रहू हो सनी मंगल हो सब्तमभाव को प्रित कर रहे हो ऐसी अस्ता में तो कहीं ने कहीं विवाः के समस्त प्रकार की बाधाओं को दोस करने का समन यदि किसी सक्ती में है तो माता महागवरी में है हाँ महागवरी के एक साथ उनके सब्द जुड़ाता है मंगलागवरी मंगलागवरी मतलब मंगलवार के दिन पूजा प्राप्त करने वाली देवी सब प्रकार के मंगल को देने वाली माता महागवरी इसलिए मंगल के दोस्त को दूर करने के लिए और उत्तम व्यवाहिक जीवन के लिए मैं हमेशा आपने लोगों से कहता हूँ कि आप माता मंगला गौरी का दर्संग करें उनके क्रिपा से और अप यकीन जानिए मैंने अपने इस जोतिस के करियर में अब तक जितने लोगों को यह उपाय बताए हैं और सारे उपाय सिद्ध हुए हैं सफल हुए हैं आज तक उनके दरबार से कोई खाली हाथ नहीं लोटा है जोतिस के योग चाहे जो रहे हो ग्रहों ने चाहे जो तांडों किया हो कोई फरफ नहीं पाता तो अब विवाहत कन्याओं के लिए या विवाहा में अर्चन आ रही है जिन कन्याओं की उनके लिए भी मा का आशिरवात बहुत ज़रूरी है महागोरी कि अगर आप पूजा नवरात्रों में भक्ति भाव से करेंगी तो आपके विवाह में आ रही ही अर्चन जरूर खत्म होगी पंडी जी अब मेरा एक सवाल ये है कि अश्टमी के दिन कन्याओं का पूजन भी किया जाता है कई जगा नौमी को होता है लेकिन अश्टमी के दिन भी कन्याओं का पूजन किया जाता है वो क्यों किया जाता है देखिए कन्या के पूजन का विधान है चुकि नौ दिन हम ब्रत करते हैं तो दुरगा के प्रत्यक्ष सुरूप को पूजा करने के लिए हमें कन्याओं का पूजन करना चाहिए इस संसार के समस्त विद्याओं में माता कावास है इसके साथ साथ इस संसार में जितनी भी महिलाएं हैं जैसी भी संस्त देवी की ही सुरूप हैं ये माता सोयम कहती है संसार के समस्त इस्त्रियों में कौन रहता है मात सोयम विराज मान रहती है इसलिए कन्याओं के पूजन का विधान अमारे सास्तर में है नौरात्र के अस्टमी और नौमे की दिन अस्टमी के दिन चुकी महानिशा की रात्री होती है रात्र में जागन किया जाता है और विशेश पूजा पाठ किया जाता है इसे महानिशा कहा जाता है काल रात्री महा रात्री मोह रात्री जो काल रात्री का विधान आता है ये महा रात्री का विधान आता है चार रात्रियों में से एक रात्री ये प्रमुख है नौरात्री की रात्री ये महा निशा अस्टमी की ही रात को किया जाता है इसलिए इसी में कन्या पूजन भी किया लोग अपने सुधानसार या ब्रत के पुर्ण होने पर कुखी आपो जन करते हैं जो नौमी को भी कन्या पूझन पूझन कर सकते हैं हवन के पहले यहां के बाद इसमें कोई बहुत फ़रक यह ऐसा नहीं है कि अस्टमी को पूझन किया और आपने अपना अपना बात आती है कन्याओं के पूजन से क्या फर्मिलता है देखिए मारे सास्त्र में बहुत नियम दिये हैं अगर आप नियम ध्यान से पढ़िए तो आपका काम निश्चित होगा जिस अभिष्ट की कामना है वो अभिष्ट आपका जरू को होगा जैसे यदि आप एक वर्सकी कन का पूजन करें ना चाहते हैं तो ना करें क्योंकि एक वर्सकी कन्या को न तो उसे रस का ग्यान होता है न गंध का प्यान होता है शठी क मारे सास्त्र मना करनां दो वर्स से कन्या का पुजा नारंब करना चाहिए दो वर्स की कन्या हमारे सास्त्र में कुमार क्या कही जाती है उन्देवी का नाम क्या है कुमार क्या जदी वही कन्या तीन वर्स की है तो वह कन्या हो गई त्रिमूर्ती चार वर्स की कन्या हो गई कल्नियारी और पांच वर्स की कन्या रोहनी कहलाती है तथा च्छ वर्स की कन्या काली का कहलाती है और यदि कन्या की आयू साथ वर्स पूर्ण हो चुकी है तो वह चंडी का कहलाती है आठ वर्स की कन्या सांभवी कहलाती है और नव वर्स की कन्या स आक्षा दुरदा का शुरूप होती है दस वर्ष की कन्या सुबद्रा कही जाती है और दस वर्ष के ऊपर की कन्याओं का पूजन नहीं करना चाहिए दस वर्ष तक की कन्याओं का पूजन करना चाहिए किस आयू वर्ग की कन्या को पूजन करने से किस फल की प्राप्ति होती वो बता देता हूँ जैसे दो वर्ष की कन्या कुमारी नाम की कन्या का पूजन करने से दुख दरितता का नास होता है सत्रु अपना हारमान लेते हैं तथा आयू और धन बल ये तीन चीजे व्यक्ति की बढ़ जाती है तीन वर्सी कन्या मतलब त्रिमूर्ती नाम की कन्या का पूजन करने से धर्म अर्थ और काम की पूरती होती है तीन चीजों की धर्म अर्थ काम और धन धाने का भी घर में आगमन होता है संतान सुख की भी प्राप्ति होती है त्रिमूर्ती नाम की कन्या का पूजन करने से जो मनुस्य विद्यारती हैं, विजय की कामना रखते हैं, राज की कामना करते हैं सुख की कामना करते हैं वह नित्य इस नौरात्र में कल्याणी कन्या का पूजन करें मतलग चार वर्स तक की आयो का कन्या पूजन करें क्योंकि यह चार वर्स की कन्या कल्याणी सर्व प्रकार की कामद होती है रोग नास के निमित्थ विधिवत रोहणी की आराधना करें सत्र पिड़ा से मुक्ति के लिए भक्ती पुर्वक कालिका का पूजन करना चाहिए यदि धन चाहिए आईस्वर्य प्राप्ति की अभिलासा हो तो चंडिका नाम की कन्या की आर्चना करें, अराधना करें समोहन, दुख, दारिद्र, नास्ता न्याले में विजय हो तू सांभवी नाम की कन्या का आप पूजन करें किसी विशेश कार्य की सिद्धी है तू परलोक में सुख पाने के लिए नव वर्ष की दुरगा नाम की कन्या का आप अराधना करें अपनी आकांचाएं पूण करने के लिए सुभध्रा की पूजा करें इन देवियों की कन्याओं का पूजन करने से आपको निश्यत रूप से सब प्रकार की मनोकामनाओं की पूरती होगी और जिस मनो कामना से आप पूजन कर रहे हैं वह जरूर पोन होगा तो फिलाल कारेकरम में हाँ रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए और ब्रेक से लोटेंगे तो बताएंगे आपको कैसे करें अस्टमी के दिन कन्या पूजन साथ ही ये भी बताएंगे कि राशी अनुसार आप कन्याओं को क्या दान कर सकते हैं बने रहे हैं ग्रीन टीवी के साथ मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद ब्रेक के बाद एक बाद फिर स्वागत है आपका ग्रीन टीवी के नवरात्तर विशेश में जिसमें आज हम बात कर रहे हैं मा के आथमे स्वरूप मा महागोरी के बारे में पंडिजी ने आपको बताया है कि क्यूं की जाती है अस्टमी के दिन कन्याओं की पूजा लेकिन कन्या पूजन की क्या विशेश विधी होनी चाहिए वो भी पंडिजी से जान लेते हैं और राशी अनुसार आप कन्याओं को क्या दे सकते हैं अस्टमी के दिन ये भी जान लेते हैं पंडी जी हमेरे दर्शकों को बताए कि कन्या पूजन की क्या विधी होगी। साथी राशी अनुसार वो क्या देशक्त में है कन्याओं को ये भी बताए। जी, आपके घर में जब कन्याओं आ जाएं तो स्वर प्रथम कन्याओं का आप चरण दोईए, उसके पस्चात साफ कपड़े से उनके पैरों को पोछिए और उन्हें दिव्यासन पे बैठाईए, बैठाने के बाद उनके मस्तक पे तिलक लगाईए, तिलक के साथ साथ थोड भी पहना देजिए, उसके पस्चात आपके किचन में, आपके रसोई में, जो भी बना हुआ है, स्रद्धापुर्वक आप उन समस्त कन्याओं को खिलाईए, लाने के पस्चात उन्हें कुछ द्रब दक्षिना सरूप में दीजिए, उसके पस्चात जब वो कन्याएं घर स जाने लगें, तो उनका चर्ण छू करके सपरिवार आसिरवाद दीजिए, और उनके हाथ में थोड़ा सा अच्छात और फूल आप दे दीजिए, और उनसे कहिए, कि आपके पीठ पे वो, आपके सर पे वो छोड़ दे आसिरवाद सरूप में, आप यकीन जाईए, ये जो आभाव नहीं रहेगा, यह प्रयोग आप हर नवरातर में करिए, आपका जीवन सफल हो जाएगा, अब बात करते हैं कि आप रासी अनुसार इन कन्याओं को क्या समर्पित कर सकते हैं, क्या भेट कर सकते हैं, तो सबसे पहले बात मेस रासी, मेस रासी के लोग इन कन्याओं को हरे रंग की चूणियां हरे रंग के वस्त्र समर्पित कर सकते हैं करक रासी के लोग चांदी की चेन या चांदी की पायल इन कन्याओं को समर्पित करें सिंह रासी के लोग इन कन्याओं को लाल रंग के वस्त्र समर्पित करें कन्या रासी के लोग हरे रंग के वस्त्र तथ आप दानसलों घेटस रूख दे सकते हैं बात करते हैं व्रिष्चिक रासी की लोग इन कन्याओं को एक आच्छा मखबल का वस्तर या रेसम का वस्तर समरकित 가ve हैं रञ उसका लाल हो बात करते हैं धनुराशी की लोग द्रया फितांवर को वस्तर को समर्पित कर सकते हैं इन कन्याओं को अब बात करते हैं मकर रासी की मकर रासी और कुम्भ रासी के लोग इन कन्याओं को चपलें वह भी चमडे की चपल या जूतियां इन कन्याओं को इनकी पैरों के साइज के हिसाब से आप इने दें ताकि वो उसका प्रयोग करें निशित रूप से आपको इसका लाव मिलेगा, यह क्योंकि यह प्रत्यक्ष देविया है, इनकी क्रिपा से सारे कष्ट आपके दूर हो जाएंगे, यह उपाए मकर रासी और कुम्ब रासी दोनों रासी के लोगों करना है, क्योंकि यह सनी की रासी है, अब बात करते हैं आख प्रतांबर कलर के कपड़े आप इन्हें दान में दे, निशित रूप से आपका कल्यार होगा, माता भगोती दुरगा आपके उपर प्रसंद होगी और जो भी आपकी अभिश्टिक्षा है उसे पूर्ण करेंगे, तो राशी अनसार आप करन्याओं को क्या दे सकते हैं, प इससे और बात करेंगे मा के नौमे स्वरूप मा सिद्धी दात्री के बारे में, मा का महत पो बताएंगे, मा की महिमा बताएंगे, साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि नौमे दिन को क्यों कहा जाता है राम नौमी, वो हम आपको बताए ही चुके हैं क्योंकि राम का जन्म कर दो कर दो